कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि लोग कैसे ढूंढ लेते हैं, कैसे आविष्कार करते हैं, कहाँ से शुरू करते हैं, कितनी लंबी जर्नी होती होगी, कभी गिरते हैं फिर उठते हैं, पता नहीं क्या कुछ होता होगा। वैसे आप भी मेरी तरह यही सोचते हैं तो कोई बात नहीं, सोचना एक बात है लेकिन एक्चुअली क्या होता है ये जानना बहुत ही इंटरेस्टिंग रहेगा। Hi hello Galileo Galilei a biography of a great inventor who inspired millions. तो बात ऐसी है कि विज्ञान ने हमें ढेर सारे साइंटिस्ट दिए हैं, या फिर मैं यूँ कहूँ कि इन ढेर सारे साइंटिस्ट ने मिलकर के हमें विज्ञान दिया है। तो उन सभी योगदानों के बाद, मतलब उनकी इतनी मेहनत के बाद भी आखिर हम उनमें से कितने वैज्ञानिकों को याद रख पाते हैं? शायद दिमाग पर आप जोर डालेंगे तो कुछ नाम आपके दिमाग में चल रहे हैं। और इन सभी साइंटिस्ट में से एक नाम ऐसा भी है जिन्होंने विरासत में हमें अपनी सोच सौंप दी। जी हाँ, जिन्होंने पहली बार टेलीस्कोप का आविष्कार करके दुनिया को चौंका दिया था। एक ऐसे गुरु जिनकी शिक्षा के कारण उनके मरने के 250 साल बाद भी उन पर बैन लगा रहा। अनंत है एक ऐसे व्यक्ति सर आइजैक न्यूटन को जिनका पुनर्जन्म कहा जाता था। गैलीलियो गैलीली, ये वो दो शब्द हैं जिनकी कहानी उनकी सफलता की तरह लंबी तो नहीं लेकिन रोमांस से भरपूर है। तो कुछ यूँ कि इस कहानी के अंत तक जिंदगी के कुछ ऐसे फलसफे सीखने को आपको मिलेंगे जो अक्सर रोजमर्रा की किताबों में नहीं मिल सकते। मतलब ये कि गैलीलियो गैलीली आज भले ही इतिहास के पुराने पन्नों में खो गए हो, लेकिन पंद्रहवीं सदी में सुर्खियाँ बटोरने के लिए ये नाम काफी था। वो साल था पंद्रह यानी कि 1564 का, जब इटली के पीसा शहर में एक गरीब दंपति ने अपनी पहली संतान को जन्म दिया। वो गैलीलियो थे जिनका जन्म भी अपने आप में किसी भी अजूबे से कम नहीं था। फिर आप चाहे तो इसे हैरत अंगेज कहे या कुदरत का करिश्मा। गैलीलियो का जन्म ठीक उसी दिन हुआ जिस दिन रेनेसेंस के आखिरी दिग्गज माइकलो एंजेलो की मौत हुई थी। नन्हे गैलीलियो उस जमाने में आ चुके थे जहाँ बाइबल लोगों की सोच को आकार दे रहा था। बाइबल को अपनी जागीर बताने वाले चर्च के कुछ सदस्य लोगों के जीने और मरने का फैसला भी खुद ही करने लगे थे। आगे चलकर गैलीलियो को भी इसी नियम से संघर्ष करना था, एक ऐसा संघर्ष जो मौत के बाद भी उनके माथे से किसी कलंक की तरह लगा रहा। यूरोप में हालत बद से बदतर हुए जा रहे थे। अंधविश्वास अपनी बाहें दिन ब दिन फैला रहा था। वहीं दूसरी तरफ प्लेग की बीमारी भी आधी आबादी को निगल चुकी थी। तो इसी वजह से लोगों का विश्वास अब चर्च पर से उठ रहा था। तो बगावत के इसी माहौल ने जन्म दिया साइंस और फिलोसफीज के नए दौर को, जो कुछ समय के बाद कहलाया गया the era of modern science. जी हाँ, आश्चर्य की बात है कि जो चर्च साइंस और एस्ट्रोनॉमी पर बंदिशें कसते थे, मॉडर्न साइंस की ज्यादातर फिलोसफीज और इन्वेंशंस ने उसी चर्च में जन्म लिया था।
जिसमें एक अहम किरदार निभाया था निकोलस कॉपरनिकस ने। इनकी मृत्यु गैलीलियो गैलीली के जन्म से 20 साल पहले ही हो गई थी। कॉपरनिकस एक कैथोलिक प्रिस्ट थे, जिनकी थ्योरीज को गैलीलियो अपने उल्लेखों के ज़रिए साबित करने की कोशिश करते थे। कॉपरनिकस की थ्योरीज को दिए गए इसी सपोर्ट ने गैलीलियो को अपने समय के सबसे कंट्रोवर्शियल फिगर्स में से एक बना दिया। गैलीलियो का शुरुआती जीवन 10 साल की उम्र तक अपने परिवार से अलग रिश्तेदारों के साथ पीसा में ही बीता। यहाँ पीसा में नन्हे गैलीलियो की दिलचस्पी मैथमेटिक्स में बढ़ने लगी, लेकिन उनके परिवार वालों को ये बात मंजूर नहीं थी। पिता विंचेंसो चाहते थे कि उनका होनहार बेटा मेडिकल करके अपने घर के लिए कुछ पैसा कमाए। इसीलिए महज 11 साल की उम्र में ही गैलीलियो को वेलम ब्रोसा में स्थित एक मॉनेस्ट्री में भेज दिया गया। फ्लोरेंस से 33 किलोमीटर दूर ये मॉनेस्ट्री हरी पहाड़ियों के बीचों बीच बसी हुई थी। ये जगह गैलीलियो को इतनी पसंद आई कि उन्होंने यहीं पर मॉनेस्ट्री में संन्यासी बनने का फैसला ले लिया। अब जैसे तैसे हिम्मत जुटाकर नन्हे गैलीलियो ने अपने पिता को बताया कि वो एक मंक यानी कि संन्यासी बनना चाहते हैं। ये बात सुनते ही पिता के पैरों तले ज़मीन खिसक गई। पिता ने गैलीलियो को तुरंत ही मॉनेस्ट्री से लौट आने के लिए कह दिया। इसी के साथ गैलीलियो को मजबूरन फ्लोरेंस लौटना पड़ा, जहाँ उन्होंने अपनी स्कूलिंग की शुरुआत की और अपनी कहानी के पहले पड़ाव को भी पूरा किया।